Hello everyone, welcome back to my channel GYAN GATE. So आज की वीडियो में हम देखेंगे how to get approval letter, कि जब आप अपना साइनॉप्सिस बना के सेंड करते हो तो उसके बाद आपको अपना approval लेटर कैसे मिले। और आज की वीडियो में मैं बहुत सारी टिप्स आप लोगों के साथ शेयर करूंगी जिससे कि आप अपना साइनॉप्सिस जब बनाओगे तो वो बहुत अच्छे से बने, उसमें कोई भी गुंजाइश ना हो कि आपका, आपका जो साइनॉप्सिस है वो रिजेक्ट हो जाए। So without wasting any time let's get started. Video थोड़ा सा लेंथी हो जाएगा लेकिन बहुत हेल्पफुल है ये वीडियो। सो एंड तक पक्का से बने रहना ताकि आपका एक भी पॉइंट मिस ना हो जाए। So now let's start. So सबसे पहले देखिए ये जो इंस्ट्रक्शंस हैं ये आपकी ignou की गाइडलाइंस में ही प्रोवाइड की गई हैं। सो सबसे पहले देखिए यहाँ पे लिखा है enrolment number. Mention the enrolment number assign to you by the university if you are maximum duration of the program is over, you need to seek readmission before sending the synopsis. In case your synopsis was approved on earlier enrollment number, then the same has to be sought for the new enrollment number again. If you have failed to do, the project report may be accepted. उसमें बोला है कि जब भी आप अपना साइनॉप्सिस बनाओगे तो उसमें आपका एनरोलमेंट नंबर होना चाहिए। और अगर आप लोगों को एमबीए, मतलब अगर आप लोगों ने एमबीए बीच में छोड़ दिया था और फोर इयर्स के बाद आपको काफ़ी टाइम हो गया है तो आपको दोबारा री रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा क्योंकि एमबीए की वैलिडिटी फोर इयर्स की है। ठीक है, अगर आप बाद में कंटिन्यू कर रहे हो तो उसके लिए आपको री रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, फिर बाद में आपको प्रोजेक्ट सेंड करना पड़ेगा और प्रोजेक्ट की फ़ीस भी अलग से देनी पड़ेगी। तो इसमें यही बोला है कि आपको अपना एनरोलमेंट नंबर लिखना है क्योंकि एनरोलमेंट नंबर आपकी आइडेंटिटी है, एनरोलमेंट नंबर मस्ट है। देन उसके बाद है सब्जेक्ट एरिया। ठीक है, आपका जो टॉपिक है वो सब आपको लिखना है। The board, the broad subject area on which you intend it carry out your project work should be mentioned. ठीक है, आपका जो प्रोजेक्ट वर्क है वो सब आपको लिखना है। और आपका जो सब्जेक्ट है, जैसे कि आप एचआर कर रहे हो तो एचआर आपको ज़रूर लिखना है, फाइनेंस है तो फाइनेंस लिखना है, मार्केटिंग है तो मार्केटिंग, आपका जो भी स्पेशलाइजेशन है वो आपको लिखना है। ठीक है, आपको टॉपिक के साथ। देन उसके बाद है title of the project. This is a final topic on which you will be carry on the project work. It should be consigned, indicated clearly the work begin, taken up the study. The final project report should necessarily be in the title approved by the evaluator. No change could be made the submitting the final project report. तो भी जो भी आपका टॉपिक है वो सब आपको लिखना है। ठीक है, टाइटल तो बहुत ज़रूरी है, उसके बिना किसको क्या पता चलेगा कि आपने कौन से टॉपिक के ऊपर बनाया है। देन उसके बाद name and address of the supervisor, मतलब जो आपके गाइड है उनका परफॉर्मा लगेगा और उनका पूरा नेम एंड एड्रेस ये सब होना चाहिए। देन उसके बाद।
देन उसके बाद आप जिनको अपना गाइड सेलेक्ट करोगे तो उनकी भी बहुत सारी डिटेल्स इसमें होनी चाहिए, जैसे कि गाइड का पूरा बायोडाटा होना चाहिए और जो बायोडाटा है ना उसमें कुछ भी मिसप्रिंट नहीं होना चाहिए, कुछ भी गलत नहीं होना चाहिए, तो बायोडाटा एकदम अच्छे से होना चाहिए। और बायोडाटा के अंदर मतलब क्या क्या होना चाहिए, तो बायोडाटा के अंदर उनका नेम होना चाहिए, डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए, उनका फुल एड्रेस होना चाहिए, कॉन्टैक्ट नंबर होना चाहिए, ठीक है, करंट वो कहाँ पे काम कर रहे हैं वो होना चाहिए, उनकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की सारी डिटेल्स होनी चाहिए, डिग्री, ठीक है, यूनिवर्सिटी नेम, ये सब होना चाहिए। फिर उनकी डिटेल में वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए, एकदम क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लिखा है तो ऐसे ही होना चाहिए। और ये सारी डिटेल्स ना आपको जब आपके गाइड मिल जाएंगे तो उनको ना सेंड करना है, क्योंकि सर को बताना है कि सर मेरे, अम, आपका जो बायोडाटा उनमें ये सारी चीज़ें होनी चाहिए, तो एक बार आप लोग ये सारी डिटेल्स उन गाइड को दिखा देना। उसके बाद कुछ अदर इन्फॉर्मेशन हो उनकी वो सब भी आप दे, आप लोग दे सकते हो, ठीक है। In case if the student fail to submit the duly sign, ठीक है, आपको ड्यूली साइन करने हैं और biodata and performance proforma of approval the synopsis will not be. तो देखो अगर आप लोगों ने आप लोगों को पहले ड्यूली साइन करना है और सर का बायोडाटा होना चाहिए और जो परफॉर्मा है ना approval लेटर का, ठीक है, वो तो लगाना है, क्योंकि अगर आपका approval हो जाता है तो वही आपके घर पे बाय पोस्ट दिया जाता है एज ए approval लेटर, और नहीं तो बहुत सारे आरसी वाले आपके जीमेल पे भी आपको बता देते हैं कि कंफर्म हो गया, आप उस जीमेल का स्क्रीनशॉट लगा सकते हो, ठीक है। अगर आप लोगों ने ऐसा नहीं किया तो आपका साइनॉप्सिस पहले एक्सेप्ट ही नहीं होगा, तो चेक तो बहुत दूर की बात है। उसके बाद लिखा है कि जो आप अपना परफॉर्मा है approval लेटर का वो आपको बहुत अच्छे से सबमिट फिल करना है उसको और सर से साइन करवाना है, एक एक चीज़ आपको ध्यान से देखनी है, बायोडाटा होना चाहिए, ठीक है। और अगर आप लोग ऐसा नहीं करोगे तो आपका जो प्रपोजल है वो एक्सेप्ट नहीं होगा। और जो भी आपका साइनॉप्सिस है उसकी एक कॉपी आप लोगों के पास होनी चाहिए, एक लो एक कॉपी आपको रीजनल सेंटर में सेंड करनी है और एक कॉपी आपके पास होनी चाहिए उसकी, ठीक है। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, जब ये सारी चीज़ें हो जाएंगी तो ओडीएल वाले स्टूडेंट को मैंने पहले बताया है कि अपना जो साइनॉप्सिस है वो रीजनल सेंटर में सेंड करना है और रीजनल सेंटर का एड्रेस आपको स्टूडेंट की हैंडबुक में मिल जाएगा या प्रोस्पेक्टस में मिल जाएगा, सेम ही होता है ये, और ignou की वेबसाइट से मिल जाएगा, ठीक है। तो ये तो था कि आपको अपना जो प्रोजेक्ट का approval लेटर कैसे चाहिए उसके लिए बहुत सारी इन्फॉर्मेशन थी और इनमें से एक भी पॉइंट मिस नहीं होता होना चाहिए। अगर आप ये सारे स्टेप्स फॉलो करते हो तो आपका जो प्रोजेक्ट है, जो साइनॉप्सिस है, उसको approval ही मिलेगा, रिजेक्ट नहीं होगा। तो ये सारी बातें थी कि आप लोगों को कैसे ध्यान में रखना है, और ध्यान में रख के अगर आप इन चीज़ों को ध्यान में रख के अपना साइनॉप्सिस बनाते हो ना तो आपका साइनॉप्सिस रिजेक्ट नहीं होगा।
सो, आज की वीडियो में बस इतना ही। If you found this video helpful, please give it thumbs up, subscribe for more content and share it with your followers MBA student. If you have if you have any question or wants to share your experience, feel free to leave a comment below. Thank you for watching and best of luck with your IGNOU MBA project. Until next time, stay curious and keep learning.